सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पर प्रॉब्लम आता है, टेलबुक ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल ही आपका वर्क नहीं करेगा, कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक दो तीन चार ऑप्शन को, चार ऑप्शन को यहाँ पर ऑफ कर देना है। ऑफ करने के बाद यहाँ पर ओके का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस तरह से ओके करना है। Don't not copy में यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है, यहाँ पर गूगल सर्विस आ जाएगा, उसके बाद येस कर देना है और आपका एफ आर पी फ्री में अनलॉक हो जाएगा। सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पर बहुत सारा कमेंट हम लोग को देखने को मिल रहा था, सर हम लोग के पास सैमसंग का स्मार्टफोन है, एफ आर पी लॉक लगा के बोल चुके हैं, बहुत सारा यूट्यूब में वीडियो देख रहे हैं, लेकिन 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 यहाँ पर हम लोग का एफ आर पी अनलॉक नहीं हो रहा है, आप एक वीडियो बनाइए। आज हम लोग बात करेंगे, आज का वीडियो कुछ स्पेशल होने वाला है। यहाँ पर आपको बताएंगे छोटा-छोटा दो से तीन सेटिंग्स को कंप्लीट करना है और यहाँ पर आपका एफ आर पी फ्री में अनलॉक हो जाएगा। कैसे करना है पूरा डिटेल में बताएंगे, वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है। सबसे पहले एक चीज़ यहाँ पर आपको कर लेना है, वाईफाई को कनेक्ट। हम लोग का फ़ोन का ऑलरेडी वाईफाई कनेक्ट है। अब यहाँ पर वाईफाई कनेक्ट करने के बाद एक सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम आता है, एक चीज़ क्या प्रॉब्लम आता है सबसे ज़्यादा, जैसे नेक्स्ट करने के बाद गूगल साइनिंग का ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं होगा। ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा है और बहुत सारा कमेंट भी हम लोग को बार बार देखने को मिल रहा था। दूसरा हम लोग का कमेंट क्या आ रहा था, दूसरा कमेंट आ रहा था टेलबुक ऑप्शन वर्क नहीं कर रहा है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग ट्राई करके आपको दिखाते हैं कि हम लोग का भी ऑप्शन में जो ये फ़ोन है, इस फ़ोन में एंड्रॉइड वर्जन 14 है, तो यहाँ पर हम लोग का टेलबुक ऑप्शन बिल्कुल ही वर्क नहीं कर रहा है। जैसे आप उल्ट यहाँ पर उल्टा एल बनाते हैं, गूगल असिस्टेंट यहाँ पर बिल्कुल ही वर्क नहीं कर रहा है, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर करना क्या है, सिंपल सा दो से तीन आपको सेटिंग्स बताएंगे, वीडियो को कहीं भी स्किप करके नहीं देखना है। अब यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले एफ आर पी कोड आपको टाइप करना है, इमरजेंसी कॉल का ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एफ आर पी कोड पहले आपको टाइप करना है। सेकंड में आपको यहाँ पर एक कोड बताएंगे जो हंड्रेड परसेंट वर्किंग कोड है, इस कोड को टाइप करना है, छोटा सा दो से तीन सेटिंग्स कंप्लीट करना है और आपका एफ आर पी अनलॉक हो जाएगा। चलिए कैसे करना है पूरा डिटेल बता रहे हैं। अब यहाँ पर टाइप करना है इमरजेंसी कॉल में स्टार आठ आठ सौ बारह हच करना है, ये एफ आर पी कोड है, इसको टाइप करना है। टाइप करने के बाद यहाँ पर नीचे में कॉलिंग का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको वन टाइम कॉलिंग करना है, इस तरह से कॉलिंग हो जाएगा, यहाँ से कोड आपका बिल्कुल ही हट जाएगा। अब यहाँ पर बैक आना है, बैक आने के बाद यहाँ पर आपको सिंपल से स्टार्ट वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आपको एग्री करना है और नेक्स्ट नेक्स्ट करके चलना है। वीडियो को कहीं भी स्किप करके नहीं देखना है, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या करना है, सिंपल से वेट करना है, वाईफाई वाला ऑप्शन में आ जाना है। अब यहाँ पर वाईफाई वाला ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा बात को ध्यान देना है, कुछ सेटिंग्स को कंप्लीट करना है। वाईफाई वाला ऑप्शन एड नेटवर्क में सेलेक्ट करना है। एड नेटवर्क में जैसे आप सेलेक्ट करते हैं, सबसे ऊपर वाला ऑप्शन में आपको यहाँ पर करना क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ तक यहाँ पर टाइप करना है, ध्यान देना है, इस तरह से आपको टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर एक सेटिंग्स का लोगो मिलेगा छोटा सा, आपको यहाँ पर सेटिंग्स वाला ऑप्शन में सेलेक्ट कर देना है। तो चलिए यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। अगर आपके पास सैमसंग का कोई भी स्मार्टफोन है, एंड्रॉइड वर्जन 11 हो, 12 हो, 13 हो, 14 हो, उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। टेक्स्ट वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है, प्लस वाला ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर, प्लस वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करना है, आंसर वन आंसर टू, दो ऑप्शन यहाँ पर आपको मिल जाएगा।
अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले दो ऑप्शन जैसे आपको यहाँ पर शो कर रहा है, उसके बाद आपको सिम को इंसर्ट कर देना है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग जल्दी से जल्दी सिम को इंसर्ट करके आपको दिखाते हैं आगे करना क्या है, ठीक है ना। तो सिम को यहाँ पर इंसर्ट कर दिए। सिम इंसर्ट होने के बाद यहाँ पर वन मिनट आपको वेट करना है जब तक आपका यहाँ पर नेटवर्क नहीं आ जाता है, ठीक है ना। नेटवर्क आने के बाद यहाँ पर आंसर वन में आपको टाइप करना है। अब यहाँ पर टाइप क्या करना है चलिए वो आपको बताते हैं। यहाँ पर आपको टाइप कुछ भी नहीं करना है, सिंपल सा आंसर वन में टाइप करना है। यहाँ पर FRP bypass लिखना है सिंपल तरीके से। उसके बाद यहाँ पर एक डैश देना है, ठीक है ना। आपको यहाँ पर बता रहा है डैश देना है, FRP bypass डैश देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कोड आपको टाइप करना है। क्या कोड है, ये कोड है यहाँ पर आपको सिंपल तरीके से जीरो थ्री, तो यहाँ पर आपको जीरो थ्री टाइप करना है, ठीक है ना। ये अब हो गया आपका आंसर वन में। अब यहाँ पर आंसर टू का जो ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पर आपको एक हंड्रेड परसेंट वर्किंग कोड दे रहा है। तो इस कोड को आपको ध्यान से देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, ठीक है ना। ध्यान से इस कोड को आपको यहाँ पर कहीं भी गलती नहीं करना है, ठीक है ना। तो चलिए इस कोड को जल्दी से जल्दी यहाँ पर टाइप कर दीजिए। आंसर वन में इस तरह से टाइप करना है, आंसर टू में टाइप करना है, ठीक है ना। दोनों में टाइप कर दिए। टाइप करने के बाद यहाँ पर ऐड का ऑप्शन आपको मिल जाएगा नीचे में, देख सकते हैं। तो यहाँ पर ऐड कर देना है। जैसे ऐड करते हैं यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ऊपर में डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, डिलीट नहीं करना है, ठीक है ना। अब यहाँ पर ये दोनों सेटिंग्स कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर बैक आना है। बैक आ जाने के बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ से इंस्टॉल डाउन करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा सिंपल से मोर का, मोर ऑप्शन मिलेगा, सेलेक्ट करना है। एक दो तीन चार ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ये चारों ऑप्शन को यहाँ पर ऑफ कर देना है। ध्यान देना है चारों ऑप्शन को यहाँ पर ऑन नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो चारों ऑप्शन को यहाँ पर ऑफ करना है। उसके बाद आपको बैक आना है, सबसे नीचे में जाना है, रीसेट टू डिटेल सेटिंग्स मिलेगा। अब यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ठीक है। चलिए रीसेट टू डिटेल सेटिंग्स में सेलेक्ट कीजिए। एक दो तीन चार ऑप्शन मिल रहा है। किसी किसी फ़ोन में दो ऑप्शन मिलता है, तीन ऑप्शन मिलता है, तो घबराना नहीं है। एक एक करके यहाँ पर रीसेट एंड इरेज कर देना है। चलिए यहाँ पर हम लोग रीसेट एंड इरेज कर देते हैं। रीसेट एंड इरेज कर दिए, कंप्लीट हो गया। बस यहाँ पर आपको दो से तीन सेटिंग्स कंप्लीट हो गया, दोनों कोड हम लोग का अप्लाई हो गया। अब यहाँ पर बैक आना है, वाईफाई यहाँ पर आपको कनेक्ट रहने देना है, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट करते हैं फ़ोन रेडी के इस तरह से शो करेगा। अब यहाँ पर आपको वेट करना है, जब तक आपका don't not copy का ऑप्शन नहीं आ जाता है ना, तब तक यहाँ पर आपको वेट करना है। दो से तीन बार आपको बैक आना है, फिर से आपको नेक्स्ट करना है, फिर से बैक आना है, फिर से नेक्स्ट करना है, कुछ इस तरह से आपको करना है, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर हम लोग जल्दी जल्दी आपको करके दिखाते हैं। जब तक यहाँ पर डाउनलोड कॉपी का ऑप्शन नहीं आ जाता है तब तक यहाँ पर आपको करना क्या है उसके बाद आगे बताएंगे। अब यहाँ पर आपको वीडियो को कहीं भी स्किप नहीं करना है, कुछ टाइम यहाँ पर आपको वेट करना है, ध्यान से यहाँ पर वीडियो को देखना है, ठीक है ना। अब यहाँ पर क्या करना है, कुछ नहीं करना है, नेक्स्ट करना है, वेट करना है, ठीक है ना। फिर से आपको यहाँ पर बैक करना है, फिर, फिर से आपको बैक आ जाना है और फिर से आपको नेक्स्ट करना है। अब यहाँ पर जब तक हम लोगों का डाउनलोड कॉपी का ऑप्शन नहीं आ जाता है तब तक यहाँ पर आपको वेट करना है, जब तक हम लोग का फ़ोन यहाँ पर रेडी नहीं हो जाता है, ठीक है ना। फिर से बैक आना है, फिर से आपको यहाँ पर नेक्स्ट करना है। तो इस तरह से नेक्स्ट एंड बैक आना है, नेक्स्ट करना है, फिर से बैक आना है, इस तरह से दो से तीन बार आपको करते हुए जाना है, ठीक है ना। उसके बाद आपको वेट करना है। जैसे यहाँ पर डाउनलोड कॉपी का ऑप्शन आ जाता है, सैमसंग का कोई भी स्मार्टफोन में FRP लॉक अगर आप लगा के बोल चुके हैं ना, आपको कुछ नहीं करना है, पूरा वीडियो कंप्लीट देखना है। घर बैठे फ्री में बिना कंप्यूटर का, बिना टूल का, बिना सॉफ्टवेयर का आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। एंड्रॉइड वर्जन इलेवन हो, ट्वेल्व हो, थर्टीन हो या फोर्टीन हो, उससे आपको कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर कुछ चलिए वेट करते हैं, थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और आगे आपको बताएंगे करना क्या है, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पर थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करेंगे, उसके बाद बताएंगे क्या करना है। देख सकते हैं यहाँ पर कॉपी ऐप्स आ गया, डाउनलोड कॉपी का ऑप्शन आ चुका है। अब यहाँ पर ध्यान देना है, अब यहाँ पर करना क्या है, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, जो आपका हैंडसेट में जो सिम लगा हुआ है ना, सबसे पहले इसको यहाँ पर से बाहर निकाल देना है। तो चलिए यहाँ पर सिम को यहाँ पर बाहर निकालते हैं। जैसे आप सिम को बाहर निकाल देते हैं तो यहाँ पर आपको इस तरह से एक ऑप्शन खुल के आ जाएगा। देख सकते हैं इस तरह से एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपका ओके का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पर ओके करना है। ओके करने के बाद यहाँ पर वन मिनट आपको वेट करना है, करीब वन मिनट, ठीक है ना। सिम को बाहर निकालने के बाद वन मिनट आपको वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर डाउनलोड कॉपी का जैसे ऑप्शन दिख रहा है सेलेक्ट करना है। जैसे ही सेलेक्ट करते हैं देख सकते हैं यहाँ पर गूगल सर्विस आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल हो चुका है। अब यहाँ पर एग्री करना है और नेक्स्ट नेक्स्ट करके चलना है और आपका स्मार्टफोन फ्री में अनलॉक हो जाएगा। फिर भी अगर आपका स्मार्टफोन अनलॉक नहीं हो रहा, कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो इसी वीडियो के नीचे में जल्दी से जल्दी कॉमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग उसी टॉपिक में जरूर बनाएंगे। तो यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना, नेक्स्ट नेक्स्ट करके चलना है और आपका एफ आर पी फ्री में अनलॉक हो जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम लोग फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, फिनिश वाला ऑप्शन में सेलेक्ट करते हैं, नेक्स्ट करते हैं और आगे आपको बताते हैं करना क्या है, ठीक है ना। आपके पास कोई भी सैमसंग का स्मार्टफोन है, एफ आर पी लॉक लगा के बोल चुके हैं, आपका स्मार्टफोन अनलॉक हो जाएगा। तो देख सकते हैं घर बैठे ही फ्री में हंड्रेड परसेंट पूरी तरह से हम लोग का एफ आर पी अनलॉक हो चुका है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए।